मैं समस्त भारत वासियों को शक्ती उपासना पर्व नवरात्र और विजय पर्व विजिया दस्मी की अनेक अनेक सुपकामनाई देता हूँ विजिया दस्मी का ये पर्व अन्याय पर न्याय की विजय अहंकार पर विनम्रता की विजय और आवेश पर थैर्य की विजय का पर्व है यत्याचारी रावन पर भगवान स्री राम के विजय का पर्व है हम इसी भावना के साथ हर बर्ष रावन दहन करते हैं लेकिन सिर्फ इतना ही काफी नहीं है यह पर्व हमारे लिए संकल्पों का भी पर्व है अपने संकल्पों को दोहराने का भी पर्व है मेरे प्यारे देश वाचियों हम इस बार विजया दस्मी तब मना रहे हैं जब चंद्रमा पर हमारी विजय को दो महिने पूरे हुए है विजया दस्मी पर सस्त्र पूजा का भी विधान है भारत की धर्ति पर सस्त्रों की पूजा किसी भूमी पर आधिपत्य नहीं बल्कि उसकी रक्षा के लिए सस्त्र पूजा की जाती है नवरात्र की शक्ति पूजा का संकल्प शुरू होते समाएं हमारा दरा करते हैं या देवी सर्व भूतेशू शक्ति रुपेन संस्तिता नमस्तेश्य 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 नमोनवा जब पूजा पूर्ण होती है तो हम कहते हैं देही सवभाग्य आरोग्यम देही बेपरमम सुखम रूपम देही जयम देही यशो देही दिशो जही हमारी शक्ति पुजा सिर्व हमारे लिए नहीं पर पूरी स्रुष्टी के सवभाग्य आरोग्य सूख विजय और यश के लिए की जाती है भारत का दर्शन और विचार इनी मुल्भुत सिद्धानतों को जीता है हम गीता का ज्ञान भी जानते हैं और आई एन एस विक्रांत और तेजस का निर्मान भी जानते हैं हम स्रीराम की मर्यादा भी जानते हैं और अपनी सीवाओं की रक्षा करना भी जानते हैं हम शक्ति पूजा का संकल पर जानते हैं और कोरोना में सर्वे संतु निरामया यह मंत्र भी जी करके दिखाते हैं यही तो हमारी भारत भूमी है भारत की विज्या दस्मी भी यही विचार का पती है साथियों आज हमें सवभाग्य मिला है कि हम भगवान राम का वव्यतम मंदीर बनता देख पा रहे हैं और अयोध्या की अगली राम नौमी अगली राम नौमी पर राम लला के मंदिर में गुंजा हर स्वार पूरे विश्व को हर्षित करने वाला है वो स्वार जो सताब दियों से यहां कहा जाता है भगवान राम की जन्म भूमी पर बन रहा बंद्य मंदीर दिप्य मंदीर सद्यों की प्रतिक्षा के बाद हम भारतियों के धैर्य को मिली विजय का प्रतीक है राम मंदिर में भगवान राम के विराजमान के बस कुछी महिने बचे हैं भगवान स्री राम अबस आने ही वाले हैं और साथियों उस हर्ष की परिकल्पना कीजिए जब सताब्जियों के बाद राम मंदिर में भगवान राम की प्रतिमा बिराजे की राम के आने के उत्सव की शुरुवात तो बिजिया दस्पीशे ही शुरु हो गई थी तुलसी भावा राम चनिस मानस में लिखते हैं सगुन हो ही सुन्दर सकल मनप्रसन सब कैर प्रभू आगवन जनाओ जनू नगर रम में चहूं फेर यानि जब बगवान राम का आगवन होने ही वाला था तो पूरी आयोध्या में शुगुन होने वाला था तब सभी का मन प्रसन होने लगा पूरा नगर रमनिक बन गया ऐसे ही शगुन आज हो रहे हैं आज भारत चंद्रमा पर विजय हुआ है हम दुनिया की तीसरे सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्ता बनने जा रहे हैं हमने कुछ सब्ता पहले ही संसत की नई मारत में प्रवेश किया है नारी शक्ती को प्रतिनी दूज़े देने के लिए संसत ने नारी शक्ती बंदन अधिनियम पारित किया है भारत आज विश्वकी सबसे बड़ी डेमोक्राशी के साथ सबसे विश्वस्त्र डेमोक्राशी के रुप में उपर रहा है आजादी के पचरतर साल बार अब भारत के भाग्यका उदै होने जा रहा है लेकिन यही वो समय भी है जब भारत को पहले से बहुत सतर्क रहना जरूरी है हमें ध्यान रखना है कि आज रावन का दहन बस एक पुतले का दहन न हो यह दहन हो हर उस वृत्विकृती का जिसके कारण समाज का आपसी शवहार्द बिगड़ता है यह दहन हो उन शक्तियों का जो जासिवाद और छेत्रवाद के नाम पर मा भारती को बांटने का प्रयास करते हैं यह दहन हो उन विचार का जिसमें भारत का विकास नहीं स्वार्थ की सिद्धी नहीत है पिजिया दस्वी का पर्व सिर्फ रावन पर राम की विजय का पर्व नहीं राष्ट्र की हर बुराई पर राष्ट्र भक्ति की विजय का पर्व मनना चाहिए हमें समाज में बुराईयों के बेदभाव के अंतका संकल्प लेना चाहिए साथियों आने वाले पतीस वर्ष भारत के लिए बेहद महत्वपून है पुरा विश्वा आज भारत की और नजर टिकाए हमारे सामर्थ को देख रहा है अब हमें विश्राम नहीं करना है राम चरित मानज बेवी लिखा है राम काज किने बिनूं मोही कहां विश्राम हमें भगवान राम के विचारों का भारत बनाना है विख्षिद भारत जो आत्म निर्भर हो विख्षिद भारत जो विश्वशान्ति का संदेश दे विख्षिद भारत जहां सब को अपने सपने पूरे करने का समान अधिकार हो विख्षिद भारत जहां लोगों को सम्रुद्धी और संतुष्टी का एसाथ हो राम राज की परिकलपना यही है राम राज बैठे त्रैलों का हर्सित भये गए सबसों का यानि जब राम अपने सिहासन पर विराजे तो पूरे विश्व में इसका हर्स हो और सभी के कश्टों का अंत हो लेकिन यह होगा कैसे और इसलिए मैं आज विजियां दस्वी पर प्रत्य देशवासी से दस संकल्प लेने का आगरह करूँगा पहला संकल्प आने वाली पीडियों का ध्यान रखते हुए हम जादा से जादा पानी बचाएं दूसरा संकल्प हम जादा से जादा लोगों को दिजिटल लेन देन के लिए प्रेरित करें तीसरा संकल्प हम अपने गाव और शहर को स्वच्छता में सबसे आगे जाएंगे चौथा संकल्प हम जादा से जादा वो कल्प और लोकल के मंत्रों को फोलो करेंगे मेड इन इंडिया प्रोडक्स का इस्तमाल करेंगे पांचवा संकल्प हम पहले अपना पूरा देश देखेंगे यात्रा करेंगे परिब्रमन करेंगे और पूरा देश देखने के बाद समय मिले तो फिर भी देश के लिए सोचेंगे सात्वा संकल्प हम नेचुरल फार्मिंग के प्रती प्राकृति खेती के प्रती किसानों को जादा से जादा जाग रुप करेंगे आठ्वा संकल्प हम सूपर फूर्ड सूपर फूर्ड मिलेट्स को स्रीयन को अपने रोज मर्रा की जिंदगी में शामिल करेंगे इससे हमारे छोटे किसानों को और हमारी अपनी शहद को बहुत फाइदा होगा नवा संकल्प हम सब व्यक्तिकत स्वाथ के लिए योग हो स्पॉर्स हो फिट्नेस को अपने जीवन में प्रात्विक्ता देंगे और दस्वा संकल्प हम कम से कम कम से कम एक गरीब परिवार के घर का सदस्य बनकर उसका सामाजिक आर्थिक स्तर बढ़ाएंगे जब तक देश में एक भी गरीब ऐसा है जिसके पास मुल्क सुविदाय नहीं है गर हो बिजली हो गैस हो पानी अगर ये नहीं है इलाज की सुविदा नहीं है हम चैन से नहीं बैठेंगे हमें हर हाला भारती तक पहुंचना है उसकी सहायता करनी है तभी देश में विक्सित भारत का सपना पूरा होगा सबका विकास होगा तभी भारत विक्सित बनेगा अपने इन संकल्पों को हम भगवान सी राम का नाम लेते हुए पूर्ण कर पाएं विज्या दस्पी के पावन पर्वपर देश वास्यों को मेरी इसी कामना के साथ अनेक अनेक शुप कामना है राम चरित मानस में कहा गया है प्रभी सी नगर कीजे सब काजा रदय राखी कोशल पूर राजा यानि भगवान सी राम के नाम को मन में रख कर हम जो संकल्प पूरा करना चाहेंगे हमें उसमें सफलता अवश्य मिलेगी हम सब भारत के संकल्पों के साथ उन्नती के पत पर बढ़े हम सब भारत को शेष्ट भारत के लख्ष तक पहुँचाएं इसी कामना के साथ आप सभी को पिजिया दस्पी के पावन परवकी धेर सारी शुब कामना है सियावर राम चंद्र की सियावर राम चंद्र की बहुत बहुत धंदिमाद